Hey guys this is Abhilash और हमारे सो कॉल्ड और अलेजिड नेपो किंग karan johar ने एक शो बनाया है जिसका नाम है शो टाइम और ट्रेलर देख के तो मुझे यही लगा कि यार ये शो nepotism वाले टॉपिक को काफी डीप में जाके दिखाएगा। और ओवरऑल भी ये ट्रेलर बहुत प्रॉमिसिंग था, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे माने हुए और मंजे हुए कलाकार शामिल हैं। तो मैंने ये शो देख लिया है और आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको ये शो देखना चाहिए और क्या ये शो जो प्रोमिसेस करता है अपने ट्रेलर में उन्हें डिलीवर कर पाता है या नहीं। और इतने सालों से जो nepotism की लेयर हमें देखने को मिली है तो क्या ये शो उस लेयर को पेनिट्रेट कर पाता है या नहीं? तो चलो रिव्यू शुरू करते हैं Showtime Series का, जिसमें है टोटल आठ एपिसोड, जिसमें से अभी रिलीज हुए हैं चार और बाकी चार बाद में कभी आएंगे। तो कहानी शुरू होती है रघु से, जो कि विक्ट्री स्टूडियोज का ओनर है, जिसका एक ही मंत्र है,
आज का मंत्र है दो घंटे देखो, खाओ पियो और खिसको।
और ये है उनके पिताजी विक्टर, जो कि बहुत ही कंटेंट ओरिएंटेड मूवीज बनाना पसंद करते हैं।
सिनेमा धंधा नहीं धर्म है ਸਾਡਾ। ये स्टूडियो मेरी जान है।
तो एक तरफ इन दोनों की राइवलरी चल रही होती है और दूसरी तरफ से एंट्री होती है महिका नाम की एक मूवी रिव्यूअर की, जो कि बिकाऊ नहीं है, और ये पंगे कर लेती है रघु से। तो मोटा मोटा यही इसकी स्टोरी लाइन है। तो सबसे पहले स्टोरी की बात करें तो देखो काफी सारे मुद्दे इसमें उठाए गए हैं। nepotism, इनसाइडर आउटसाइडर के साथ साथ जो एक्टर्स पान मसाला की ऐड करते हैं वो भी, और बॉलीवुड का इनसाइड वाला पार्ट कितना डार्क हो सकता है वो भी, फिल्म वर्सेस मूवी रिव्यूअर्स वाले टॉपिक को भी, साउथ की इंडस्ट्री जो अब टेक ओवर कर रही है वो चीज भी, पैन इंडिया मूवीज वाला टॉपिक भी, और रीमेक वाली मूवीज जो होती है वो भी। बट इनमें से ये शो किसी भी चीज के अंदर डीप डाइव नहीं करता। और ये जो मैंने अभी आपको इतनी सारी चीजें बताई है ना, ये शो के पहले दो एपिसोड्स में हो भी जाती है और इस मोमेंट पे शो का एंगेजमेंट रेट पूरा हंड्रेड परसेंट रहता है। बट फिर ये शो तीसरे एपिसोड में पता नहीं कौन सी गली में जाके गुम हो जाता है। फिर उसके बाद का देखो मुझे भी ज्यादा कुछ समझ नहीं आया कि ये हुआ क्या। और फिर प्लॉट कन्वीनियंसेस के नाम पर ये पूरा शो नो ब्रेनर चलता है। मतलब आपको कहीं भी दिमाग लगाने की और सवाल पूछने की जरूरत नहीं है कि ये इसका मामा कैसे लगा, वो उसका दादा कैसे हुआ, ये आपस में सब लोग कहानी घर घर की खेल रहे हैं but in the backdrop of Bollywood movies, तो ये कहां से हुआ। ये सब सवाल आप अपनी जेब में रख के ही ये शो देखना। तो अभी तक के जो चार एपिसोड्स हैं उसमें मुझे यही समझ आया कि ये शो अच्छा बनाया जा सकता था, बट इतने सारे जगह पैर फैलाने के बाद ये शो कहीं भी नहीं पहुंच पाता। बट ठीक है, बाकी का जून में देख के समझ में आएगा कि ये शो कहां जाता है। बाकी acting wise Emraan Hashmi was brilliant, Naseeruddin sir was amazing but underutilised, Mouni Roy को अभी भी एक्टिंग नहीं आती, rajeev khandelwal वाज नाइस, अभी तक उनका कोई पीक मोमेंट मुझे देखने को नहीं मिला, तो नाइस। और फाइनली mahima makwana, तो इनकी एक्टिंग ठीक है, थोड़ी सी और मेहनत की जरूरत है ऐसा मुझे फील हुआ, तो इनको भी वर्क इन प्रोग्रेस वाले सेक्शन में डाला जा सकता है। इसके अलावा बाकी के टेक्निकल डिपार्टमेंट्स का काम अच्छा है, so no complaints. But in conclusion अगर आपको तीन चार घंटा टाइम पास करना है तो ही आप ये शो जाके देख सकते हो। बट अगर आपको कुछ कंटेंट ओरिएंटेड चाहिए, या अगर इस शो के ट्रेलर के बाद आपके अंदर कुछ उम्मीदें जागी थी कि हमें कुछ अच्छा देखने को मिलेगा, तो वो सब नहीं है इस शो में फिलहाल के लिए। बाकी मेरे अगले रिव्यू तक ये तीन मूवीज मैं आपको सजेस्ट करता हूं, कभी टाइम मिले तो जरूर देख लेना।
और ये शो टाइम सीरीज अगर आपने मुझसे पहले देख ली है तो अपने व्यूज और ओपिनियंस मुझे Comment Section में लिखकर जरूर बताना। और ये रिव्यू अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक ध्यान रखो अपना। Be awesome, bye bye.